Swara Bhaskar Bollywood का वो नाम है जिनकी फिल्में और जिनकी एक्टिंग लोगों को पसंद आई, लेकिन जिनकी सोच से लोगों को आपत्ति है। Swara Bhaskar सोशल मीडिया पर अक्सर ट्रोल होती है और ट्रोलर्स के निशाने पर आ जाती है, क्योंकि वो एक साइड की सोच रखती है और Swara Bhaskar को ट्रोलर्स बहुत हद तक ट्रोल कर चुके हैं। Swara Bhaskar एक टाइम पर ये कह भी चुकी है कि एक फिल्म में रोल करने के कारण उन्हें हर दिन सोशल मीडिया पर ट्रोल किया जाता है। आपको बता दें कि वीरे दी वेडिंग में Swara Bhaskar ने जो वाइब्रेटर वाला सीन किया था, उसके बाद से स्वरा को ट्रोल किया जाता है। इसी बीच Swara Bhaskar ने अपनी तबीयत को लेकर यह जानकारी दी है कि उन्हें कोविड हुआ है, वो कोविड पॉजिटिव है। अब इस पर भी लोगों ने Swara Bhaskar को ट्रोल करना शुरू कर दिया है। दरअसल बॉलीवुड एक्ट्रेस Swara Bhaskar ने बीते दिन ही पोस्ट कर खुद की कोविड पॉजिटिव होने की जानकारी दी है, जिसके बाद एक्ट्रेस के फैंस चिंता जाहिर करते हुए उनकी बेहतरीन कामना करते देखे जा रहे हैं। हालांकि कुछ यूजर्स ने स्वरा के कोरोना संक्रमित निकलने के बाद उनकी मौत की कामना करनी शुरू कर दी है, जिस पर प्रतिक्रिया देते हुए एक्ट्रेस ने अपने जवाब से सबकी बोलती बंद कर दी नजर आई। Swara Bhaskar के कोविड पॉजिटिव निकलने की जानकारी मिलते ही और मिलने पर एक यूजर ने लिखा, एडवांस में रेस्ट इन पीस। दूसरे ने लिखा, सबसे अच्छी खबर जो मैंने 2022 में सुनी है। ऐसे ही बाकी ट्रोलर्स ने भी नेगेटिव कमेंट करते हुए Swara Bhaskar के खिलाफ अपनी नफरत जाहिर की है। हालांकि ऐसे कमेंट्स देख एक्ट्रेस को धक्का लगा है और उन्हें ट्वीट कर सबकी बोलती बंद कर दी है। स्वरा ने लिखा है, तो मेरे मौत की कामना करने वाले सभी नफरती चिंटुओं और ट्रोलर्स, दोस्तों अपनी भावनाएं काबू में रखो। मुझे कुछ हो गया तो आपकी रोजी रोटी छिन जाएगी, घर कैसे चलेगा। बता दें कि Swara Bhaskar ने बीते दिनों अपने सोशल मीडिया अकाउंट से पोस्ट कर ये साफ कर दिया था कि वो और उनका परिवार कोरोना पॉजिटिव है। कुछ दिन पहले ही सभी को सर दर्द और बुखार जैसे लक्षण महसूस हुए, जिसके बाद सबने कोरोना टेस्ट कराया और जब रिपोर्ट आई तो पता चला कि उनके साथ परिवार भी इस महामारी की चपेट में आ चुका है, इस कोरोना के चपेट में आ चुका है। स्वरा ने फैंस से सुरक्षित रहने और मास्क लगाने की भी अपील की है। तो दोस्तों जाहिर सी बात है, Swara Bhaskar ने साफ तौर पर इन ट्रोलर्स को कह दिया है कि इन्हें पैसा मिलता है ट्रोल करने का और ये एक पर्टिकुलर ग्रुप से बिलोंग करते हैं जो स्वरा की आइडियोलॉजी से नफरत करते हैं और इन ट्रोलर्स का काम ही ये है कि स्वरा को हर बात पर ट्रोल किया जाए, इसके लिए इन्हें पैसा दिए जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि स्वरा ने अपनी पोस्ट में लिखा था, हेलो कोविड, अभी मुझे अपना आरटीपीसीआर रिपोर्ट मिला और मैं कोविड पॉजिटिव हूँ। खुद को क्वारंटीन में आइसोलेट कर लिया है। बुखार, सर दर्द और स्वाद गायब होने जैसे लक्षण महसूस हो रहे हैं। डबल वैक्सीन मैंने ले ली है, तो उम्मीद है सब कुछ जल्दी ठीक हो जाएगा। परिवार वालों के लिए आभारी हूँ और घर पर ही हूँ। आप लोग भी सुरक्षित रहें। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, अपने विचार हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड के ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे Bollywood Break के साथ।